Hello everyone, welcome back to my YouTube video. Thank you Ashutosh Dash, जिन्होंने आज एक मुझे ईमेल किया था और उस ईमेल में उन्होंने मुझे बहुत सारे टॉपिक्स भेजे हैं। तो उनमें से काफ़ी सारे टॉपिक्स जो मैंने बनाए हुए थे मैंने उनका लिंक उनको भेज दिया है, बट जो मैंने नहीं बनाया है वो मैंने नोट कर लिया है और अब बनाऊंगा। तो उनमें से आज एक टॉपिक कवर करेंगे and that is called Kirkpatrick four level training evaluation model. काफ़ी इंटरेस्टिंग सा मॉडल है, तो इसके बारे में अब बात करते हैं डिटेल में। कोई भी ट्रेनिंग प्रोग्राम जब किसी ऑर्गेनाइजेशन में होता है तो उस ट्रेनिंग प्रोग्राम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिसके बारे में भी हम बात करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन होता है how effective it's been. कोई भी ट्रेनिंग प्रोग्राम का सबसे पहला जो सवाल ऑर्गेनाइजेशन के सामने होता है कि हमने जो ट्रेनिंग कराई वो कितना इफेक्टिव है। That's the first question. Second question is as are your people putting their learning into practice. जो भी लोगों ने उस ट्रेनिंग को लगाया और कुछ भी जो उस ट्रेनिंग से सीखा, क्या वो उस चीज को सीखने के बाद कुछ प्रैक्टिस भी कर रहे हैं या बस सीखने के बाद उन्होंने किताबी ज्ञान की तरह उसको बंद कर दिया। और तीसरा जो क्वेश्चन होता है whether training program is positively impacting their role and wide and the wider organisation. क्या उस ट्रेनिंग प्रोग्राम का कोई पॉजिटिव इफेक्ट पड़ रहा है उनके अपने रोल पे प्लस ऑर्गेनाइजेशन पे। तो ये जो तीन की क्वेश्चंस होते हैं जो हमेशा से ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़े हुए हैं, जो हर ऑर्गेनाइजेशन ट्रेनिंग कराने के बाद डेफिनेटली अपने अपने से पूछती है। तो इस मॉडल का पर्पस क्या है? अब इस मॉडल के पर्पस के बारे में बात करते हैं। Kirkpatrick ने बेसिकली चार लेवल का एक training evaluation model दिया था जो बेसिकली इन सभी क्वेश्चंस को आंसर करने में हेल्प करता है। जो अभी हमने क्वेश्चंस के बारे में बात की, ये उसको आंसर करने में हमारी हेल्प करता है। तो we can use it objectively to analyse the impact of training. तो बेसिकली इसका जो मेन पर्पस है कि आप किसी भी ट्रेनिंग जो आप करा रहे हैं अपने लोगों के लिए, आप उसका इंपैक्ट देख सकते हैं। प्लस आप ये भी देख सकते हैं how well your team members learn, कितना उन्होंने सीखा उससे, plus to improve their learning in the future. Plus उस चीज से उनको फ्यूचर में क्या फायदा होगा, ऑर्गेनाइजेशन को उससे क्या फायदा होगा, उसका रिजल्ट पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ये सब कुछ इस मॉडल से निकाला जा सकता है। थोड़ा सा इस मॉडल के हिस्ट्री के बारे में बात कर लेते हैं। जो किर्क, डोनाल्ड Kirkpatrick थे, he was the professor at University of Wisconsin, और विस्कॉन्सिन में उन्होंने 1959 में, मतलब ऑलमोस्ट आज से 60 साल पहले उन्होंने ये मॉडल प्रपोज किया था। उसके बाद उन्होंने 1975 में इसको फिर अपडेट किया, 1993 में फिर अपडेट हुआ मॉडल, और इन्होंने अपने बुक में जो इवैल्यूएटिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम्स नाम की एक बुक थी उसमें यह मॉडल पब्लिश हुआ था। बाद में डोनाल्ड ने अपने बेटे को भी इसमें इन्वॉल्व कर लिया, और जेम्स जो उनके बेटे का नाम था और उनकी वाइफ मतलब वेंडी केसर। तो ये बेसिकली डोनाल्ड, जेम्स और वेंडी, ये तीन लोग हैं, father, his son and his daughter in law. तो ये तीन लोगों ने मिलकर इस मॉडल पे काम किया और इसके फर्दर अपडेशंस पे इनके बेटे का बहुत रोल है। और 2016 में, मतलब अब से चार साल पहले, जेम्स और वेंडी ने इसका एक रिवाइज्ड मॉडल भी दिया है, जिसको उन्होंने एक बुक में पब्लिश किया that was called as four level of training evaluation जिसमें कि एक इंपॉर्टेंट एडिशन भी उन्होंने मॉडल में किया कि आप ट्रेनिंग को रेलेवेंट कैसे बना सकते हैं, उसके बारे में भी उन्होंने इसमें, इस मॉडल में एडिशन किया है। तो अगर मैं सिंपल सिंपल से कहूँ, ये जो मॉडल है, ये थोड़ा सा खानदानी बिज़नेस जैसा लग रहा है। एक फैमिली ने इस मॉडल को पिछले साठ सालों में कई बार डेवलप किया है। तो let's discuss about the model पढ़ते हैं क्या है ये है इस मॉडल के four levels the first is called reaction second is called learning third is called behaviour fourth is called result तो ये है तो let's begin with the first level and that is called reaction अब रिएक्शन में जब हम रिएक्शन की बात करते हैं तो रिएक्शन में सबसे पहली चीज है ऑब्वियसली ट्रेनिंग होने के बाद ये मॉडल शुरू होता है। जब आपने ट्रेनिंग दे दी, उसके बाद ये मॉडल स्टार्ट होता है। एंड that is why 2016 में जो नया वाला पार्ट आया है मॉडल का, उन्होंने ट्रेनिंग के शुरू होने से पहले वाले कंपोनेंट को भी ऐड किया है कि आपको किस तरह की ट्रेनिंग करानी चाहिए। बट अभी जो मॉडल पढ़ रहे हैं, जो ओरिजिनल मॉडल है, हम उसके बारे में बात कर रहे हैं, जो डोनाल्ड जो डोनाल्ड ने दिया था। तो यहाँ पर जो फ़र्स्ट लेवल पे उनके जो की क्वेश्चन है तो पहला क्वेश्चन है जो आपको लोगों से पूछना है। फ़र्स्ट क्वेश्चन अपने एम्प्लॉय से जिन्होंने ट्रेनिंग ली थी, उनसे पूछना है। पहला question did you feel the training was worth for you तो सबसे पहली चीज़ आप क्या पूछोगे कि क्या ट्रेनिंग आपके लिए वर्थ थी कि वहाँ जाके टाइम पास करके आए? काफ़ी लोगों का ऑर्गेनाइजेशन में आ, मुझे भी ऐसा कई बार ट्रेनिंग में लगता था कि वेस्ट ऑफ़ टाइम है, इतना कुछ फ़ायदेमंद नहीं है, मेरे नीड का नहीं है। सेकेंड चीज़ did you think that it was successful क्या आप इसको कह सकते हैं कि ये सक्सेसफुल ट्रेनिंग प्रोग्राम था? तो that is the second question third question is what are the biggest strength and weakness of the training आपने क्या सीखा? बेसिकली आपको एक स्वॉट एनालिसिस करके बताना होगा, खासकर एस डब्ल्यू करके बताना पड़ेगा कि उसका स्ट्रेंथ और वीकनेस क्या था उस ट्रेनिंग प्रोग्राम का। Fourth do you like the venue and presentation style क्या आपको जहाँ पे ट्रेनिंग दी गई वो चीज़ आपको पसंद आई वेन्यू प्लस क्या प्रेजेंटेशन का जो तरीका था ट्रेनिंग देने का जो मेथड था, क्या वो आपको इफ़ेक्टिव लगा? What is the training activities engaging क्या जो ट्रेनिंग के एक्टिविटीज़ थी वो एंगेज कर रहे थे आपको? कहीं आप बोर तो नहीं हो रहे थे? Next question what is the three most important thing you learn from the training training से आपने क्या सीखा? कौन सी तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा सीखी? तो ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। रिएक्शन मींस क्या आप रिएक्ट कर रहे हैं ट्रेनिंग से बाहर आए और आपने रिएक्ट किया कि ट्रेनिंग कैसे थी, अच्छी थी, बुरी थी, किस तरह की थी? From what you learn what do you plan to apply in your job जो भी आपने सीखा, आप उसको जॉब में कैसे अप्लाई करने जा रहे हो? तो ये सारे क्वेश्चंस आपके सामने आ जाते हैं। और इसके बाद आप इसको करने के लिए आप दो तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला, एक सिंपल एम्प्लॉय सेटिस्फैक्शन सर्वे का इस्तेमाल कर सकते हैं कि आप इन्हीं क्वेश्चंस को एक सर्वे के फॉर्मेट में लिखें और एम्प्लॉइज को दे दें और उनको कहें कि वो भरकर सबमिट करें और बाद में आप उसको क्वांटिटेटिव एनालिसिस उसके ऊपर कर सकते हैं। जो सेकंड मेथड है कि आप उसको बॉडी लैंग्वेज से भी जज कर सकते हैं, बॉडी लैंग्वेज टेस्ट भी यूज किया जा सकता है for understanding the training effectiveness. तो ये था first level, that is called reaction. Let's talk about the second level, that is called learning. अब लर्निंग वाले लेवल पे क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। तो level two focuses on measuring what you what your trainees have and haven't learned. अब जो सेकंड वाला जो कंपोनेंट है वो लर्निंग के ऊपर फोकस करता है। फर्स्ट वाला रिएक्शन के ऊपर फोकस था। अब यहाँ पर आप देखते हो कि आपके ट्रेनी ने क्या सीखा और क्या नहीं सीखा, दोनों चीजें आपके लिए जरूरी है। अब जो नया वाला टूल बना है जो अभी रिसेंटली यूज आया है, उसमें क्या हुआ है कि लेवल टू में हमने एक और चीज को इंक्लूड किया, that level two also measures what they think they will be able to differently as a result. हमने बेसिकली लेवल टू में रिजल्ट को भी ऐड करने की कोशिश की है, जहाँ की हम ये जानने की कोशिश करें कि लोगों ने जो सीखा उसको लेकर क्या वो कॉन्फिडेंट है और क्या उन्हें लगता है कि आगे चलकर वो इसको डिफरेंट डिफरेंट अपने जॉब में अप्लाई कर पाएँगे, उनमें वो मोटिवेशन लेवल आपको नजर आ रहा है with respect to training. So that is that is what the new model has incorporated. This demonstrate how training has developed their skills, attitude and knowledge as well as their confidence and commitment. तो बेसिकली पाँच चीजों पर आप इसका इफेक्ट देख सकते हैं कि जो भी ट्रेनिंग से हमने सीखा उससे हमारी स्किल्स इनहांस हुई या नहीं हुई, हमारा एटीट्यूड कैसा है, पॉजिटिव है नेगेटिव है, हमारा नॉलेज बढ़ा या नहीं बढ़ा, क्या हमारा कॉन्फिडेंस लेवल दिख रहा है आपको बढ़ता हुआ, क्या कमिटमेंट लेवल में कोई चेंज आएगा आफ्टर this training. तो ये सारी चीजों को आप यहाँ पर मेजर कर सकते हैं और ट्रेनिंग से इसको इन रिलेशन विद ट्रेनिंग आप इसको मेजर कर सकते हैं। एक चीज और आप कर सकते हैं कि लोगों की लर्निंग बिफोर एंड आफ्टर को भी आप यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं कि ट्रेनिंग से पहले उनकी नॉलेज कैसी थी, उनका कॉन्फिडेंस कैसा था और ट्रेनिंग के बाद उनका उन पाँच कंपोनेंट पे क्या चेंजेस आए हैं, आप ये भी चीज यहाँ पर कर सकते हैं। So that is called level two. अब लेवल थ्री के बारे में बात करते हैं and that is called behaviour. अब, अब तीसरे कंपोनेंट में क्या होता है, this level helps you to understand how well people apply the training. अब, अब तक आपने सीखा कि लोगों का रिएक्शन कैसा है, उनका कॉन्फिडेंस, स्किल, नॉलेज ये सब बढ़ा या नहीं बढ़ा। अब आप देखोगे कि क्या लोगों में एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, क्या लोगों के बिहेवियर में कोई चेंज आएगा after training. Behaviour can only change when conditions are favourable. लेकिन यहाँ पर उन्होंने क्लॉज भी लगाया, वो क्लॉज क्या था, ट्रेनिंग तभी फायदेमंद हो सकती है जब आपका जो इन्वायरमेंट है, जो कंडीशंस है, वो उसको फेवर करते हो। एक एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। एग्जाम्पल क्या है कि एक इमेजिन करें कि एक ट्रेनिंग लगाई जा रही है टीम मेंबर्स के लिए, लेकिन आप ट्रेनिंग के बाद आप देखते हैं कि लोगों में कोई भी चेंज नहीं आ रहा, उनके बिहेवियर में कोई चेंज आपको नजर नहीं आ रहा, तो आप क्या कंक्लूड करोगे? आप यही कहोगे ना कि लोगों ने कुछ नहीं सीखा, ट्रेनिंग बिल्कुल बेकार थी और ट्रेनिंग बिल्कुल इनइफेक्टिव थी। लेकिन ऐसा हो सकता है कि लोगों ने बहुत कुछ सीखा हो, लेकिन वो फिर भी उसको इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं, because जो आपकी टीम है या जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है उसका कल्चर उसको रोक रहा है, उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा है। वहां के कल्चर में इनिशिएटिव नहीं है, वहां के कल्चर में किसी नए चीज को बढ़ावा देने का कल्चर ही नहीं है। तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि वो लोग अगर कुछ सीखा भी होगा उन्होंने, तो वो कोई भी काम उसको ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे उसको इंप्लीमेंट नहीं करेंगे। हो सकता है वो अपने पर्सनल लेवल पे उसको इंप्लीमेंट करे भी, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन को उससे कोई फायदा नहीं होगा। And that is the reason why जब नया मॉडल उन्होंने प्रपोज किया 2016 वाला, तो उन्होंने कहा कि यहां पर हमें रिक्वायर्ड ड्राइवर्स को ऐड करने की जरूरत है। अगर बिहेवियर को लाना है, ट्रेनिंग से अगर बिहेवियरल चेंजेस को लाना है, तो आपको पहले ड्राइवर्स भी देने पड़ेंगे जो इसको, इसके रिलेशनशिप को एज अ कैटलिस्ट काम करेगा और इसके रिलेशनशिप को और ज्यादा बढ़ाएगा, तभी लोग उसको इंप्लीमेंट कर पाएंगे। आपको लोगों को प्रेज करना पड़ेगा for their work, for their new initiatives. एक चीज और जो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट थी कि आप कोई भी तरह का बिहेवियरल चेंज तुरंत नहीं आता, तो इसीलिए इमीडिएटली मेजर करना इसको बेवकूफी होगी। आपको इसको over a period of time measure करना चाहिए। वीक्स के बाद या मंथ के बाद अगर आप मेजर करेंगे तो हो सकता है कि आपको समझ में आए कि कोई बिहेवियरल चेंज आ भी रहा है या नहीं आ रहा। अब इसमें जो की क्वेश्चंस होंगे वो क्या होंगे? Did the trainee put any of their learning to use? जो भी उसने सीखा आप उससे पूछ सकते हो क्या कुछ भी उसमें से इस्तेमाल किया है आपने। Second, are trainee able to teach their teach to their new knowledge skills to other people? क्या कोई भी चीज जो हम नहीं सीख कर आए हैं क्या हम लोगों को सिखा सकते हैं, पढ़ा सकते हैं? तो वो एक सेकंड चीज है। Third, are trainee aware that they have change their behaviour? क्या उन्हें पता भी है कि उनके बिहेवियर में कोई चेंज आया आफ्टर ट्रेनिंग? तो ये तीनों क्वेश्चंस यहां पर पूछे जा सकते हैं, बट अगेन रिक्वायर्ड ड्राइवर्स की जरूरत आपको पड़ेगी। One of the best way to measure behaviour is to conduct observation and interview. यहां पर सर्वे सर्वे मत कीजिए, सर्वे का कोई फायदा नहीं होगा, सर्वे में लोग सिर्फ झूठ झूठ भरेंगे। तो उससे बेटर है कि आप यहां पर ऑब्जर्वेशन मेथड को यूज करें, आप खुद से ऑब्जर्व करें, देखें लोगों में बिहेवियर में कोई चेंज आया है या नहीं आया है। अगर बिहेवियर में कोई चेंज आया है या कुछ उनमें आपको लगता है कि हाँ उन्होंने कुछ गेन किया है उस ट्रेनिंग से, तो वो आपको पता चल जाएगा। और या तो आप उनसे मिलकर के पर्सनली उनसे इंटरव्यू ले सकते हैं, जो कि इनफॉर्मल, इनफॉर्मल लेवल पर अगर होगा तो आपको लोगों का असली रिएक्शन देखने को मिल जाएगा। Let's talk about the fourth level and that is called results. अब हम चौथे लेवल पर आ गए हैं और अब रिजल्ट्स के बारे में बात करेंगे। इस लेवल पर हम फाइनली क्या देखते हैं, तो हम फाइनली रिजल्ट्स देखते हैं कि ट्रेनिंग की वजह से हमें रिजल्ट क्या मिला। ठीक है, रिएक्शन अच्छा हो सकता है, हो सकता है कि आपको लर्निंग भी हो गई हो, लोगों को थोड़ा बहुत बिहेवियरल चेंज भी आ जाए, बट फाइनली ऑर्गेनाइजेशन को रिजल्ट फॉर्मेट में देखना है, उसको कहीं ना कहीं फाइनेंशियल टर्म्स में आपको देखना पड़ेगा। और इसीलिए हम ज्यादातर इसको आरओआई से कंपेयर करते हैं, मतलब हमने जितना ट्रेनिंग पे पैसा लगाया क्या हमें उसका कुछ इन्वेस्टमेंट का फायदा मिलेगा। And that is the reason why जो अब जो नया वाला मॉडल है वहां पर लेवल 5 भी इंक्लूड कर दिया गया है, आरओआई से ही डिनोट किया गया है, and that is called return on investment, कि हमने जितना पैसा लगाया उसके बदले में हमें कुछ वापस मिलेगा या नहीं मिलेगा, With respect to training. ये सबसे ज्यादा कॉस्टली और टाइम कंज्यूमिंग मेथड है क्योंकि इमीडिएटली आपको रिजल्ट्स के बारे में नहीं पता चलता। ये काफी चैलेंजिंग भी है because किसी भी चीज का आउटकम, बेनिफिट या फाइनल रिजल्ट को सिर्फ ट्रेनिंग से लिंक करके निकालना बहुत मुश्किल है। And that is the reason why आप एग्जैक्टली नहीं बता पाते हम कभी भी कि ट्रेनिंग की वजह से ये चीज हो पा रही है। और अक्सर इसका जो आउटकम होता है वो हमेशा लॉन्ग टर्म में देखने को मिलता है, शॉर्ट टर्म में आपको हो सकता है कुछ पता भी ना चले। जितने भी मॉडर्न ट्रेनर हैं वो पैट्रिक के मॉडल को यूज करते हैं, इसलिए because वो रिजल्ट्स को देखना चाहते हैं, वो देखना चाहते हैं कि रिजल्ट्स से उनको कुछ फर्क पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा, प्लस ट्रेनिंग देने का कोई फायदा उनको हुआ या नहीं हुआ, आगे से ऐसी ट्रेनिंग हमें करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए। तो ये सारी चीजें यहाँ पे इन्वॉल्व हो जाती हैं। This helps in prioritizing the goal of training and making it more effective. Plus आपको यहाँ से ये भी आइडिया लग जाता है कि किस तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम्स को कराना चाहिए, किस तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम्स को नहीं कराना चाहिए, तो वो भी आपको यहाँ से आइडिया मिल जाता है। अब इसमें भी ऑब्वियसली इसमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, तो उन प्रॉब्लम्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहली जो प्रॉब्लम है वो ये है कि ज्यादातर ऑर्गेनाइजेशन में अब ट्रेनिंग जो है वो अब चेंज हो गया है, उसको हम लर्निंग एंड डेवलपमेंट के नाम से कहते हैं। तो ऑब्वियसली जो मॉडल का कोर था वो कहीं ना कहीं चेंज हो चुका है और हमें उस मॉडल को हम, हम रेफर तो कर सकते हैं बट शायद हम डायरेक्टली अडेप्ट ना कर। फॉर्मल ट्रेनिंग भी काफी सारे ऑर्गेनाइजेशन में काफी कम हो गई है और उस सिचुएशन में जो Kirkpatrick का मॉडल है वो हो सकता है नेसेसरली सूट भी ना करे अब मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन में। जो थर्ड थिंग है that is called, जो लेवल थ्री और लेवल फोर है वो काफी ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, काफी ज्यादा रिसोर्स इंटेंसिव है, काफी ज्यादा एक्सपेंसिव है। तो हो सकता है कि काफी सारे लोग इसको स्किप कर दें या काफी लोग इसको उतना ध्यान से भी ना करें और बस अपने रिजल्ट्स लिख दें कि हाँ हाँ ट्रेनिंग का बहुत फायदा हुआ। मोस्ट इंपॉर्टेंटली ऑर्गेनाइजेशन अब काफी हद तक चेंज हो चुकी है। इस मॉडल को आए हुए मोर देन सिक्सटी ईयर्स हो चुके हैं। तो ओवर ऑल्दो इस मॉडल को काफी ज्यादा चेंजेस में लाए गए हैं, बट स्टिल जो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि ये जो रिजल्ट वाला पार्ट है, जो लास्ट पार्ट है आपका, उसका उस, उस पर काफी चीजों का इफेक्ट हो सकता है। मान लीजिए कोई नया बॉस आया है उसका इफेक्ट पड़ रहा है, कोई नया कंप्यूटर सिस्टम लगा है उसका इफेक्ट पड़ रहा है। तो जरूरी नहीं है कि सिर्फ ट्रेनिंग से ही रिजल्ट इफेक्टेड हो, और भी मल्टीपल फैक्टर्स या combination of all these factors भी इस चीज को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया हो कि ये पूरा मॉडल कैसे काम करता है और उसके लेवल्स क्या हैं। Thanks for watching. Subscribe करें, लाइक करें, ये बेल वाली घंटी भी बजा दें। अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी।